दोस्तो अगर आपको भगवान की उपर विश्वास नहीं है तो ये वीडियो आपके लिए ही है तो आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे भगवान की कुछ एसे चमत कर जो कैमरे में पकड़े गए तो चलिए सुरू करते हैं भगवान हनुमान उन भगवान में से एक है जिनें अमर होने का वर्दन मिला है और कई लोगों ने भगवान हनुमान को सच में भी देखा है तो इस वीडियो को देखिए इस वीडियो में एक वेक्ती भगवान हनुमान की मूर्ति के सामने चमत से भरा दूद हनुमान जी के म इस वीडियो में एक वेक्ती दुर्गा माता के मंदिर में वीडियो सुट कर रहा था पर तभी वीडियो निकालते वक्त दुर्गा माता की पलके हिलने लगती है ये वीडियो 2008 में बहुत वायरल हुआ था अप्रश कर दो एक वायरल है झाल झाल दोस्तो इस वीडियो को देखी इस वीडियो में कुछ लोग भगवान सीव को दूद से निला रहे होते हैं लेकिन तभी भगवान सीव के आखों की पल के बंद होते हुई आप देखी सकते हैं इसा लगता है कि भगवान सीव दूद के गिरने से अपनी आखे बंद कर रहे हैं। इसा लगता है कि भगवान सीव दूद के गिरने से अपनी आखे बंद कर रहे हैं। दोस्तों लोग चर्च इसले जाते हैं ताकि हमें भगवान की दर्सन हो सके। और कई लोग मूर्तियों की पूजा करते हैं लेकिन कभी कभी मूर्तियों में भी जाना जाती है। ये देखिए दोस्तों एक आदमी चर्च में कुछ वीडियो रेकॉड कर रहा था। लेकिन वीडियो में कुछ एसा कैप्चर हो गया जिसे देखकर आपको विश्वास भी नहीं होगा। प्यौनले के लोगाते हैं लुछ भी जड़ल करेंЕ bouभावाष थास्परिजब सु के इसी देखकर चाह sil舉 उलले। थाज्वme में को फजले धो वाज़ claiming कुछ में करेंद difê ईस देखकर रहा ज्यबस्काशन है च्छले टमसरा हैं में किक शウट रहाया हैं क्या आपने ये देखा चर्च में वा रखे जीजस की आखों की पलके हिलने लगती है दोस्तों ये वीडियो बहुत पूरानी है इस वीडियो में कई लोगों को पेड़ों के बिच भगवन ओड़ते हुए दिखे लोगों ने देखा सफ़ेत कपड़े पेने हुए कोई आस्मान में जा रहा है इस वीडियो को देखने के बाद कई लोगों ने ये कहा कि ये भगवन जीजस है दोस्तों आप भगवन के उपर विश्वस करते हो या नहीं करते लेकिन इस चमतकारों को अन देखा नहीं किया जा सकता पर हमें पूरा यकिन है कि आपने भी कुछ ऐसे चमतकार जरूर देखे होंगी अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक करें और आपके दोस्तों के साथ सेर जरूर करें अगर आप हमारे चैनल पे नहीं है तो हमारे चैनल को सिस्क्रेब करके बेल आकन कौन कर दे ताके आप ये सही वीडियो रोज देख भाए थैंक्स वर वाचिंग